तो अभी तक हमने बबल सॉर्ट देख लिया, अब हम देखने वाले Insertion Sort, और ये भी सॉर्टिंग का एक तरीका है। और यहाँ पर तुम कुछ चेंजेस देख रहे हो। सबसे पहले तो यहाँ पर की एक नई वेरिएबल मैंने रखी हुई है की, और उसके अलावा यहाँ पर आई की जो वैल्यूज़ थी वो मैंने ज़ीरो से रखी हुई थी, लेकिन यहाँ पर वन से, ऐसा क्यों? तो ये तुम्हारा लिस्ट है, ठीक है, और ये तुम्हारे इंडेक्स हैं सारे के सारे। तो चलो अब बात करते हैं कि ये काम कैसे करता है सबसे पहले तो, और धीरे-धीरे यहाँ पर जो भी वेरिएबल्स का काम है वो सब मैं यहाँ पर लिखता जाऊँगा, क्योंकि मैं इसको डायरेक्टली प्रोग्रामिंग में इंप्लीमेंट कर पाऊँ। <clears throat> तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे लिस्ट की। तो लिस्ट हमारा इनिशियली ये नहीं था, इनिशियली हमारा लिस्ट जो है वो ये था, इसको सही कर देता हूँ मैं। तो ये रहा हमारा लिस्ट, और अभी हम देखने वाले हैं कि Insertion Sort काम कैसे करता है। सबसे पहले ये काम किस तरह से करता है, ये शुरुआत होती है इसकी फर्स्ट इंडेक्स से, ना कि जीरो इंडेक्स से, ठीक है। ये फर्स्ट इंडेक्स को उठाकर सबसे पहले की में डालेगा, ठीक है, ये इसने यहाँ पर की में डाल दिया। उसके बाद अब ये देखेगा कि की वाली वैल्यू जो है वो क्या इस वाली वैल्यू से छोटी है, अगर छोटी होगी इसको इधर कर देगा, और उसके बाद पीछे तो कुछ और है नहीं तो इसको वापस से वहाँ पर डाल देगा। इस तरह से पहला इटरेशन कंप्लीट होता है, ठीक है। तो अब तक हमने क्या-क्या सीखा? अब तक हमने ये सीखा कि वो शुरुआत जो होती है वो पहले वाले से होती है, पहला वाला अपने से पिछले वाले को देखेगा, उसके बाद जो भी काम है वो करेगा, ठीक है ना। तो ये पहले वाले के लिए दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी और सातवीं बार, ठीक है। तो ये लूप कितने बार चलेगा? ये सात बार चलेगा। और कहाँ से चलेगा? वो वन से लेकर, अगर हम सेवन लिखें तो क्या होगा, अगर हम वन से लेकर सेवन लिखें तो वो वन से लेकर सिक्स मानेगा, और छह बार तो हमें नहीं चलाना, तो वन से लेकर एन लिखना होगा, क्योंकि इसकी जो साइज है वो एन है। एन मतलब one two three four five six seven eight, ठीक है, टोटल आठ है। तो यहाँ पर हम रेंज में लिख देंगे वन कॉमा एन, ठीक है, एन टाइम्स हमको इसको चलाना है, ठीक है। और की में हमें क्या रखना है, की में आगे वाली वैल्यू रखनी है, ठीक है। अगर हम पहला इटरेशन का काम कर रहे हैं तो ये फर्स्ट इंडेक्स में जो भी चीज़ है वो रहने वाली है। दूसरे इंडेक्स पे, अ, दूसरे इटरेशन में क्या होगा, दूसरे इंडेक्स वाली चीज़ है वो रहेगी, यानी आगे वाली चीज़, ठीक है। तो इसमें हम डाल देते हैं, अगर लिस्ट का नाम एल वन रहा तो एल वन ऑफ आई, ठीक है, यहाँ इंडेक्स के थ्रू मैंने इसको बता दिया कि की में हम क्या डाल रहे हैं। और जे क्या होगा, मान लेते हैं ये पहला इटरेशन था तो जे क्या था, इस, इससे पहले वाली चीज़ थी जे, और यहाँ पर हमें इससे पहले वाली चीज़ जो है उसे, अ, उसके पीछे भी जाना है, मतलब कि अभी तुम्हें समझ नहीं आया होगा, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। एक और एग्जांपल लेते हैं जब हम सेकंड इटरेशन कर रहे होंगे। तो ये रही सेकंड इटरेशन की बात। इस वक्त हम क्या कर रहे होंगे, इस वक्त हमारे पास जो सेकंड इटरेशन में जो चीज़ है उससे कंपेयर करवा रहे होंगे चीज़ों को, और पहले तो इसको उठाकर हम की में रखेंगे। अब देखेंगे कि 753 क्या छोटा है इससे, नहीं, नहीं है। फिर हम इसको पीछे भी लेके जाएंगे कंपैरिजन के लिए। तो देखो कंपैरिजन हम किससे करवा रहे हैं, इससे एक पहले वाली वैल्यू पे, और उसको उसके बाद जो हम इसे फिर पीछे भी लेके जा रहे हैं, इसलिए हम जे में किसी एलिमेंट को नहीं किसी इंडेक्स को रखने वाले हैं, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर वो चीज़ें पीछे जाती जा रही हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर J is equals to यहाँ पर हम इंडेक्स को रखने वाले हैं आई माइनस वन रख सकते हैं हम इसमें, ठीक है? क्योंकि आई है, उसके बाद फिर माइनस वन हो रहा है, उसके बाद फिर हम वाइल लूप के थ्रू पीछे जाते जाएँगे यहाँ पर, ठीक है ना? और जब हमारा सारा कंपैरिजन खत्म हो जाए, उसके बाद हम यहाँ पर की को उठाकर यहाँ पर रख सकते हैं। मतलब जब वाइल लूप खत्म हो जाए, उसके बाद आउटर लूप में हम क्या करेंगे कि अपने की को उसकी एक जगह दे देंगे, ठीक है? अभी हमें क्लियर नहीं हुआ है कि किस जगह पर रखेंगे की को तो आगे इटरेशन में देखते हैं कि ये किस तरह से और काम कर रहा है तो इस तरह से धीरे धीरे जो भी कुछ होगा यहाँ पर, सारी चीज़ें हम लिखते जाएँगे, ठीक है? तो काफ़ी ज़्यादा डेप्थ में तुम्हें बताने वाला हूँ यहाँ पर। यहाँ से नीचे जाएँगे, ठीक है? अब यहाँ पर थर्ड इटरेशन में तीसरे वाले 77 का काम होगा। तो क्या 77 को हम क्या करने वाले हैं? सबसे पहले तो इसको उठाकर हम की में डालने वाले हैं, ठीक है? ये की में चला गया। उसके बाद हम चेक करने वाले हैं, कंपैरिजन करने वाले हैं, 77 क्या फिर 753 से छोटा है? हाँ है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको इधर लेके जाएँगे, ठीक है। ये वाला इटरेशन तुम ध्यान से देखोगे क्योंकि इसमें हम वाइल लूप का भी कॉन्सेप्ट जो भी है वो लिखने वाले हैं, और वाइल लूप के अंदर जो भी चीज़ होगी वो भी लिखने वाले हैं, और वाइल लूप के अंदर जो कंडीशन लिखा हुआ होगा वो भी करने वाले हैं, ठीक है। ये पहला हो गया। इसके बाद क्या 77 658 से भी छोटा है? हाँ है, तो 658 को भी वापस यहाँ पर रखेंगे, ठीक है, ये भी हो गया। उसके बाद फिर से देखेंगे कि 77 539 से छोटा है, हाँ है, इसको यहाँ से रखेंगे। उसके बाद फिर देखेंगे तो इसके और पीछे तो जे जा नहीं पाएगा, मतलब कि हमें और अगर कंपैरिजन करना है तो और तो कुछ बचा नहीं, तो अब और कुछ बचा नहीं तो इसको उठाकर यहाँ पर रख देंगे। मतलब जब लूप खत्म होगा, अंदर वाला लूप, तब उस, हम इसे उठाकर यहाँ पर रख रहे हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर वाइल लूप के अंदर जो भी हम कंडीशन डालने वाले हैं, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि जे को जो है वो इससे पहले नहीं जाना है। जे जब जीरो पर आ जाता है तो उससे पहले और नहीं जाएगा, क्योंकि इस, इसका यही मतलब है कि अब ये माइनस वन पे जो एलिमेंट है उसको ढूंढो, लेकिन अगर ये माइनस वन वाले एलिमेंट को ढूँढने जाएगा तो फिर ये डायरेक्ट लास्ट पे आ जाएगा, और ये तो हमें करना नहीं है। तो वाइल लूप के अंदर जो कंडीशंस हम डालने वाले हैं, पहला कंडीशन तो हम ये डालने वाले हैं कि j is greater than equal to zero, ठीक है। और एक और कंडीशन लगेगी, एक और कंडीशन ये लगेगी कि अब जो भी काम है वो तभी करो जब की की जो वैल्यू है वो छोटा है अपने से पहले वाली वैल्यूज पे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे key is less than L one of J, ठीक है, इतना हमने लिख दिया क्योंकि की के पहले वाली वैल्यू ही तो जे है। हम्म, तो यहाँ पर हमने वाइल लूप के लिए जो कंडीशंस थी वो लिख दिया। और अब इसमें हम करवाने क्या वाले हैं, इसमें हम पहले तो एक काम करते हैं, जो भी करवाने वाले वो नेक्स्ट इटरेशन से देखकर लिखते हैं, ठीक है। ये तो हो गया यहाँ तक हमारा, इसको उठाकर यहाँ पर, या अभी फोर्थ इटरेशन पे आएंगे हम, आगे फोर्थ इटरेशन पे। अब देखो अब हम यहाँ पर क्या क्या करने वाले हैं, फोर्थ इटरेशन पे है, यानी फोर्थ इंडेक्स वाली जो एलिमेंट है वो चलेगी। अब इसको उठाकर की पे डालने वाले हैं, वो यहाँ से क्लियर हो रहा है, ठीक है। की पे जो हमारी चीज़ है वो आ गई है। उसके बाद हम चेक करेंगे कि क्या 753 बड़ा है इससे, या फिर कह सकते हैं कि क्या की जो है वो छोटा है इससे, हाँ है, इस कंडीशन से हम वेरीफाई कर रहे हैं। तो उस केस में क्या करो, उस केस में जे इंडेक्स पे जो वैल्यू है उसको उठाकर की के जो इंडेक्स में जो वैल्यू थी यानी कि आई, देखो की जो है वो आई पे है, तो इसको उठाकर वहां पर रख दो। तो ये हम कैसे करवाएंगे, ये यहाँ पर हम लिख देते हैं एल वन ऑफ आई में असाइन कर दो किसको, L one of J plus one को, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद हम कह रहे हैं कि अब और पीछे जाओ और फिर चेक करो की के साथ में उसको, मतलब कि अगर हम जे को और पीछे ले जाएं उसके बाद हम कंपेयर करवा सकते हैं की में और जे में। तो एक काम करते हैं, यहाँ हम लिख देते हैं j is equals to j minus one, मतलब जे को एक और पीछे लेकर आ जाओ, ठीक है। अब जे हमारा जो है वो यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। आउटर लूप को थोड़ा नीचे कर देता हूँ ताकि तुम डिफ्रेंशिएट कर पाओ चीज़ों में। अब जे जो है वो यहाँ पर आ चुका है। अब क्या ये वाली वैल्यू 489 छोटी है इससे? हाँ है। अब एक तो ये क्या होगा, यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब जब ये यहाँ पर आ रहा है और फिर जे क्या होगा, जे यहाँ पर मतलब इसके थ्रू ये यहाँ से उठ के यहाँ पर आ जाएगा, लेकिन j is equal to j minus one के थ्रू जे यहाँ पर आ जाएगा और उसके बाद फिर वापस से वाइल में कंडीशन चेक होगी, तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी पहली वाली, और दूसरी कंडीशन भी यहाँ पर ट्रू हो जाएगी क्योंकि यहाँ पर 489 जो है वो छोटा है 539 से, तो इसके लिए भी 539 उठकर यहाँ पर आएगा और फिर जे उठकर यहाँ पर जाएगा। अब हमें क्या दिख रहा है कि क्या 489 जे की जो वैल्यू है 77 वो बड़ा है, छोटा है उससे? नहीं, ये उससे छोटा नहीं है। तो इस केस में क्या करो, जब लूप खत्म हो जाएगा, लूप यहीं पर खत्म हो जाएगा, यहाँ पर ये कंडीशन यहाँ पर फुलफिल नहीं हो पाएगी क्योंकि एंड में क्या चाहिए, ये कंडीशन भी फुलफिल हो, ये कंडीशन भी फुलफिल हो। तो हमारे पास कंडीशन अगर फुलफिल नहीं हुई, इसका मतलब ये है कि वाइल का जो काम है वो खत्म हो गया है। तो अब तक क्या हुआ है कि अब तक हमारे पास जे यहाँ पर पहुंच गया है, ऐसे शुरू से जाते जाते पीछे जाते जाते जो जे जो है वो यहाँ तक पहुंच गया है, और यहाँ पर ऑब्वियसली बात है कि लूप का जो कंडीशन है वो फुलफिल नहीं हो पाया, तो लूप यहीं पर खत्म होता है। तो अगर लूप यहाँ पर खत्म हो गया तो ये कौन सी वैल्यू होगी, ये जे प्लस वन होगी। अगर ये जे है पीछे वाली तो आगे वाली जे प्लस वन होगी। तो इस केस में क्या करो, क्योंकि हम यहाँ पर जे को पीछे भेजते जा रहे हैं ना, तो इस केस में हम क्या कहेंगे कि जे प्लस वन में की को डाल दो, ठीक है, ये कह रहे हैं हम। तो लूप खत्म होने के बाद ये आउटर लूप जो है वो कंटिन्यू रहेगा, और यहाँ पर हम इसे कहेंगे कि L1 के जे प्लस वन में की को डाल दो। इस तरह से हमारा जो भी काम था वो कंप्लीट हो गया है। और अगर अब इतने ही रूल्स को हम फॉलो करके चले तो हमारा बाकी का काम भी हो जाएगा। अगर मैं फिर से तुम्हें दिखाऊं अगले इटरेशन में, तो चलो देख लेते हैं। अगर किसी को कंफ्यूजन है तो वो भी क्लियर हो जाएगी। यहाँ देखते हैं फिफ्थ इटरेशन में पाँचवें नंबर की एलिमेंट के लिए कंपैरिजन होगा, ये उठ के डायरेक्ट की में चली जाएगी। अब क्या ये वैल्यू इस वैल्यू से छोटी है? हाँ है, तो ये उठ के यहाँ चली जाएगी। यहाँ पर जे था, अब हमने क्या कर दिया, जे को पीछे भेज दिया, ठीक है। J is equal to J minus one के थ्रू हमने जे को पीछे भेज दिया। अब ये यहाँ पर चेक करेगा, कंपेयर करेगा कि क्या की की वैल्यू इस वैल्यू से छोटी है? हाँ है। ये वाली, ये दोनों कंडीशंस ट्रू हो रही हैं और j is greater than equal to zero का तो यही काम है कि वो और पीछे नहीं जाने देगा लिस्ट को, सॉरी इटरेशन को, लूप को। और यहाँ पर जो आगे वाली वैल्यू है वो चेक हो रही है, तो की की जो वैल्यू है वो ऑब्वियसली छोटी है 658 से, तो इस केस में क्या होगा कि हम, और जे अभी यहाँ पर है तो यहाँ पर इसे उठाकर यहाँ पर लेके जाएंगे। फिर j equals to j minus one के थ्रू हम जे को यहाँ पर भेजेंगे, ठीक है, जे यहाँ पर है। और अभी यहाँ पर अगर कंपैरिजन होगा कि की की वैल्यू जो है 593 क्या छोटी है इससे? नहीं, तो इस केस में ये वाली कंडीशन फॉल्स हो जा रही, तो ये लूप चलना बंद हो जाएगा। और ये लूप जब चलना बंद हो तो आउटर लूप यहाँ से ये वाली जो लूप है वो कंटिन्यू रहेगी। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब जे यहाँ पर है, ठीक है, जे अभी तो यहाँ पर है, तो हम कह रहे हैं कि j minus J plus one वाले जगह पे इंडेक्स पे की को असाइन कर दो, तो की को उठाओ और यहाँ पर रख दो, ठीक है। अब तक तो सबको क्लियर हो गया होगा, और अगर क्लियर अभी तक नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, आगे के दो इटरेशंस भी देख लो, यहाँ पर तो और बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा। यहाँ से उठाते हैं, एकदम अच्छे से समझाता हूँ। ये छठे नंबर का इंडेक्स है, मतलब छठे नंबर का लूप जो है वो चल रहा होगा यहाँ पर, और यहाँ पर छठे नंबर का जो इंडेक्स पे जो जो भी है हमारा एलिमेंट वो ये रहा, ठीक है। तो सबसे पहला का पहला काम हमारा क्या रहेगा कि में चीज़ों को डालना, एल वन ऑफ आई, ठीक है, आई में सिक्स है तो सिक्स वाली चीज़ को हम यहाँ पर डाल देंगे, हो गया। अब उसके बाद क्या होगा, उसके बाद j is greater than equal to zero, इसका काम यही है कि ये जो हम कंपैरिजन कर रहे होंगे तो j को इससे पहले नहीं जाने देगा, क्योंकि यहीं तक हमें चेकिंग करनी और उससे पहले तो कुछ है ही नहीं लिस्ट में, तो ये और क्यों पीछे जाएगा, ठीक है। और दूसरा कंडीशन क्या कह रहा है कि की जो है वो छोटा हो एल वन ऑफ जे से, और जे क्या है, जे की से जस्ट पहले वाली वैल्यू है अभी, क्या ये वैल्यू छोटी है इससे? हाँ है। तो इस केस में क्या करो, इस केस में एल वन ऑफ आई में यानी कि यहाँ पर इस वैल्यू को उठाकर डाल दो, डाल दिया। अभी जे हमारी यहाँ पर थी, और उसके बाद ये क्या कह रहा है, j equals j minus one, j को यहाँ पर कर दो, ठीक है। अब जे यहाँ पर शिफ्ट हो गई है। अब यहाँ पर देखें तो क्या की वैल्यू अभी भी छोटी है? हाँ छोटी है। इस केस में भी क्या होगा, ये उठकर यहाँ चली जाएगी इस लाइन के थ्रू, और उसके बाद फिर जे जो है वो यहाँ से यहाँ चला जाएगा, J is equal to J minus one के थ्रू यहाँ पर आ गया है जे, ठीक है। अब यहाँ पर भी कंपैरिजन होगा, क्या 241 जो है वो छोटा है इससे? हाँ है, ठीक है, इसके थ्रू, तो ये उठकर यहाँ पर आएगा। उसके बाद क्या 241 इससे छोटा है? हाँ है, ये भी आकर यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद क्या 241 इससे भी छोटा है? हाँ है, तो जे की वैल्यू यहाँ पर पहुँच जाएगी और फिर ये उठकर यहाँ जाएगा और इसके बाद जे की वैल्यू यहाँ पर पहुँच जाएगी। अब यहाँ पर कंपैरिजन होगा, तो क्या की की वैल्यू फिर से इससे छोटी है? नहीं है, ठीक है, की बड़ी है। तो इस केस में क्या होगा, ये इनर लूप जो है वो खत्म हो जाएगा और उसके बाद आउटर लूप के थ्रू ये जे है तो जे प्लस वन ये है, तो L one of J plus one में की को असाइन कर दो, ठीक है, तो ये उठकर यहाँ से यहाँ पर आ जाएगी। हो गया। अब एक लास्ट इटरेशन हमारा बच रहा है, यहाँ पर एक और इटरेशन है, तो यहाँ पर इसे मैंने यहाँ पर रख दिया, ठीक है। अब देखते हैं, अब यहाँ पर सेवेंथ, सेवेंथ वाले इंडेक्स पे जो चीज़ है यहाँ पर, अब ये कंपेयर होगा, तो इसको उठाकर हम डाल देते हैं की पे, ठीक है, यहाँ पर मैंने की पे डाल दिया, इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं, हाँ, तो अब देखो यहाँ पर की पे ये वाली चीज़ आ चुकी है इसके थ्रू, और जे पे हम सबको पता है कि की के जस्ट पहले वाली जो वैल्यू होती है उसका इंडेक्स होता है, तो ये रहा इंडेक्स। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो है वो ये वाली वैल्यू कंपेयर होगी इससे, तो क्या ये वैल्यू छोटी है इससे? नहीं, ये वैल्यू छोटी नहीं है। तो इस केस में क्या होगा, वाइल लूप फिर से ब्रेक हो जाएगा और आउटर लूप का जो कंटिन्यूएशन का पार्ट था, आउटर लूप यही है, एक ही लूप है, ठीक है, और अंदर में हम इसको लिखने वाले हैं, और ये जब खत्म हो जाएगा इनर का लूप तो फिर आउटर लूप कंटिन्यू रहेगा, उसमें हम यहाँ पर लिखेंगे कि जे पहले, क्योंकि ये थी तो जे प्लस वन ये होगी, तो एल वन के जे प्लस वन में वापस यानी कि यहीं पर की को उठाकर डाल दो। तो बस सारे कंडीशंस यहाँ पर हमने लिख दिए हैं और इसके थ्रू हमने अपना जो Insertion Sort का काम था वो कंप्लीट कर लिया है। और ये हमारे पास जो भी डेटा आ रहा है, जो भी हमारे पास इंपॉर्टेंट चीज़ें आ रही हैं वो ये रही, इनके थ्रू अब हम अपने प्रोग्राम को बना सकते हैं। तो एक काम करता हूँ, मैं इन चीज़ों को नोट कर लेता हूँ, उसके बाद वी एस कोड में हम अपने प्रोग्राम को बनाने वाले हैं। तो ये रहा हमारे पास प्रोग्राम। देखो अभी तक मैंने कुछ ज़्यादा किया नहीं है, यहाँ पर करना क्या है वो मैंने लिखा है, और उसके बाद जो भी वेरिएबल्स के साथ मैंने उधर नोट किया हुआ था अपने इलस्ट्रेशन में वो मैंने यहाँ पर लिख कर रख दिया है। फिर यहाँ पर मैंने लिस्ट को असाइन कर दिया कि लिस्ट में हमारी ये सारी वैल्यूज़ हैं और प्रिंट करवा दिया लिस्ट बिफोर सॉर्टिंग। अब हम यहाँ पर सॉर्टिंग का काम करवाएंगे, उसके बाद लास्ट में प्रिंट भी करवा देंगे लिस्ट आफ्टर सॉर्टिंग, ठीक है। यहाँ पर अब तक तुम देखो प्रोग्राम बस इतना, इतना काम कर रहा है हमारा।
ये इतना काम कर रहा है हमारा प्रोग्राम, ठीक है। अब मैं यहाँ पर लिस्ट को सॉर्ट करने वाला हूँ Insertion Sort के थ्रू। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले तो लूप चलाना है, ठीक है। और साइज को हमने अभी तक दिया नहीं है, साइज हमने यहाँ पर एन लिखा हुआ है ना, तो साइज भी हमें देना है। तो size equals to len of len function के थ्रू एल वन, ठीक है। अब हम यहाँ पर लूप चलाएंगे फॉर I in range, कहाँ से कहाँ तक चलाएंगे, वन से लेकर एन तक, ठीक है। क्यों, मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया ऑलरेडी। इसके बाद क्या है, इसके बाद हमें की में ये वाली वैल्यू देनी है, इसको उठाकर मैं डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद हमें पता है कि जे की जो वैल्यू है वो आई से एक कम होगी, यानी कि की के जस्ट पहले वाली वैल्यू होगी। उसके लिए मैंने यहाँ पर ये लिख दिया। उसके बाद एक इनर लूप है, उसके लिए यहाँ पर मैंने जो कंडीशन है वो लिख कर रखा हुआ है। यहाँ पर मैंने इनर लूप चला दिया, ठीक है। और इसके अंदर हमने दो लाइंस लिख कर रखी हुई हैं कि पहला तो जो आगे वाली वैल्यू है उसको पीछे कर दो, ठीक है, और दूसरा जे को पीछे लेकर आते जाओ, ठीक है। ये हो गया वाइल लूप। और आउटर लूप अब यहाँ से कंटिन्यू होगा, उसके लिए हमने यहाँ पर ये लिखा हुआ है, इंडेंटेशन से बाहर आकर हम ये लिख सकते हैं। अब यहाँ पर हमने लिख दिया है कि की की जो वैल्यू है वो फाइनली पीछे वाले वैल्यू पे डाल दो, ठीक है। और यहाँ पर मैंने यहाँ पर एन लिखा है, लेकिन यहाँ पर मैंने साइज लिखा है, इसको मैंने गलत किया हुआ है, इसको मैं सही कर देता हूँ। तो साइज को मैंने एन से रिडिनोट यहाँ पर लिख दिया और अब ये बिल्कुल सही है। तो लूप हमारा यहाँ तक खत्म हो चुका है और यहाँ पर इतने तक यहाँ पर इनर लूप था और ये आउटर लूप का है, ठीक है, क्योंकि इंडेंटेशन ये किस पे है, आउटर लूप के लिए है। अब यहाँ पर सब चीज़ों से बाहर आकर मैं प्रिंट करवा देता हूँ लिस्ट आफ्टर आफ्टर सॉर्टिंग। यहाँ पर मैंने एल वन लिख दिया, ठीक है। अगर इसको मैं अभी रन करूँ तो अभी तुम्हें दिख रहा होगा कि हमारा लिस्ट जो है वो सॉर्ट हो चुका है असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। लिस्ट बिफोर सॉर्टिंग ये रहा और लिस्ट आफ्टर सॉर्टिंग ये रहा। तो इस तरह से तुम्हारा सॉर्टिंग का जो भी काम है वो ख़त्म होता है।